दोस्तों अगर आप भी ravichandran ashwin, bumrah और rohit sharma को अच्छा खिलाड़ी मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन हैट्रिक गेंदबाजी से पांच विकेट लेकर ashwin ने पलट कर रख दिया पूरा मुकाबला। फिर jasprit bumrah ने मात्र बयासी रन पर ही रोका और फिर rohit sharma और यशस्वी जायसवाल कोहली ने मिलकर भारत के स्कोर को ऐसे पहुंचाया तीन सौ के करीब की देखकर आपके भी उड़ जाएंगे होश। तो दोस्तों आखिरकार भारत साउथ अफ्रीका के बीच दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन के मुकाबले की हाईलाइट वीडियो में दिखाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि ravichandran ashwin और jasprit bumrah, मोहम्मद सिराज में से कौन अच्छा गेंदबाज है? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों जैसा कि आप सभी तो जानते हैं कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरा टेस्ट मुकाबला Newlands cricket ground पर शुरू हुआ, जहां इस मुकाबले की शुरुआत साउथ अफ्रीका टीम के कप्तान टेम्बा बबूमा के टॉस जीतने के साथ हुई और इस दौरान बबूमा ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, क्योंकि वो जानते थे कि इस मैदान पर अगर टीम ने दो सौ रन से ज्यादा का स्कोर भी बना दिया तो बड़ी आसानी से भारत की टीम को खुलेआम चुनौती दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज भारतीय तेज गेंदबाज jasprit bumrah और उनका साथ निभाने वाले ravichandran ashwin कुछ अलग ही लय में दिखाई दिए, जहां इस बीच एक के बाद एक विकेट साउथ अफ्रीका टीम के इस प्रकार से गिरे कि उनके सत्तर रन के कुल स्कोर पर ही दस विकेट भारत के खिलाड़ियों ने ले लिए और फिर मैदान पर आकर बल्लेबाजों ने साउथ अफ्रीका की कमर तोड़कर रख दी। दरअसल दोस्तों मुकाबले की जब शुरुआत हुई तो यहाँ साउथ अफ्रीका के लिए पारी शुरू करने के लिए डीन एल्गर के साथ एडन मार्करम उतरे थे, जहां दोनों बल्लेबाजों ने पहले विकेट के लिए तेरह रन जोड़ लिए थे। लेकिन इसी बीच jasprit bumrah ने एडन मार्करम को अंदर आती हुई गेंद पर चलता किया और एडन मार्करम का विकेट मात्र पांच रन पर ही गिरा। अब एडन मार्करम के आउट हो जाने के बाद उतरे टोनी डी जॉर्जी, जहां टोनी डी जॉर्जी को jasprit bumrah ने पहली ही गेंद पर बोल्ड आउट करके भारतीय टीम को यह दूसरी बड़ी सफलता दिला दी थी। अब ऐसा लगने लगा था कि भारत के गेंदबाज आज अलग ही लय में चल रहे हैं और ये साउथ अफ्रीका को टिकने नहीं देंगे, और यही हुआ। एक छोर पर बस डीन एल्गर तमाशा देख रहे थे और दूसरी तरफ कीगन पीटरसन सात रन बनाकर आउट हो गए, तो डेविड वेडिंगम का विकेट बारह रन पर गिरा तो काइल वेरिए ने सोलह रन बनाकर चलते बने और डीन एल्गर को ravichandran ashwin ने बीस रन पर ही चलता किया, जिसके चलते यहां पर साउथ अफ्रीका की टीम ने सात बड़े विकेट अपने बस मात्र पचपन रन के कुल स्कोर पर ही गंवा दिए थे। अब गेराल्ड कोएट्जी और कगिसो रबाडा से उम्मीदें तो काफी लग रही थी, लेकिन ashwin ने इनको भी टिकने नहीं दिया। यहां पर कगिसो रबाडा सोलह रन बनाकर आउट हुए, तो वहीं गेराल्ड कोएट्जी और नांद्रे बर्गर ने मिलकर ग्यारह रन की साझेदारी की और पूरी टीम का स्कोर मात्र बयासी रन तक ही पहुंच पाया।
और दस विकेट गिर गए। जहां भारत की तरफ से jasprit bumrah के नाम तीन विकेट रहे तो वहीं पांच विकेट ravichandran ashwin और दो विकेट मोहम्मद सिराज को मिले और इसी के साथ साउथ अफ्रीका की पूरी पारी बयासी रन पर ही समाप्त हो गई। हालांकि अगर भारत ने थोड़े एक्स्ट्रा रन ना दिए होते तो सत्तर रन से पहले ही इनका लुढ़क जाना तय माना जा रहा था। लेकिन अब दोस्तों भारतीय बल्लेबाजों की बारी थी इस मैदान पर चमत्कार कर दिखाने की, क्योंकि अब बयासी रन पर अगर साउथ अफ्रीका को रोक दिया है भारत की टीम ने तो एक बड़े स्कोर को बनाने में rohit sharma और यशस्वी जायसवाल बिल्कुल भी हिचकिचाने वाले नहीं थे। यहां पर दोनों बल्लेबाजों ने आते से ही कगिसो रबाडा और नांद्रे बर्गर को आड़े हाथों लिया, जहां पिछले टेस्ट मुकाबले का बदला लेते हुए rohit sharma और यशस्वी जायसवाल ने पचास रन की साझेदारी तो बस मात्र छियालीस गेंदों में ही पूरी कर डाली। और फिर क्या था, इस दौरान दोनों बल्लेबाज अपने शतक की ओर आगे बढ़ते चले जा रहे थे, लेकिन यहां पर किसी को भी उम्मीद नहीं लग रही थी कि पहला बड़ा झटका भारतीय टीम को यशस्वी जायसवाल के रूप में लगेगा, जो कि छियासठ रन बनाकर केशव महाराज की गेंद पर टेम्बा बबूमा को कैच थमा बैठे, जिसके चलते यहां पर भारतीय टीम को पहला बड़ा झटका लगा। तो वहीं यशस्वी जायसवाल के आउट हो जाने के बाद उतरे shubmangill, जहां shubmangill और rohit sharma के बीच साझेदारी आगे बढ़ पाती, उससे पहले shubmangill मात्र सत्रह रन बनाकर ही चलते बने और ये भारत की टीम को दूसरा बड़ा झटका लगातार लग गया। अब दो बड़े झटके लग जाने के बाद rohit sharma और विराट कोहली ने पारी को संभाला, जहां दोनों बल्लेबाजों ने टीम इंडिया के स्कोर को आज पहले दिन का मैच समाप्त होने तक दो सौ रन के पार पहुंचाया है। इस बीच rohit sharma ने अपना शतक भी पूरा किया, जहां रोहित के बल्ले से एक सौ तीस रन की पारी निकली, तो वहीं विराट कोहली ने इक्कीस रन बनाकर अभी मैदान पर वो टिके हुए हैं और भारतीय टीम ने दो सौ चौंतीस रन बनाकर वो भी बस पांच सेशंस के बीच में ये कारनामा कर दिखाया है। और भारतीय टीम के ओपनर बल्लेबाज rohit sharma अपने दोहरे शतक की ओर आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर भारत की टीम ने पहली पारी के आधार पर साउथ अफ्रीका के खिलाफ दो सौ से ज्यादा रन की बढ़त ले ली तो टीम इंडिया को हरा पाना साउथ अफ्रीका टीम के लिए मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो जाएगा। लेकिन यहां पर rohit sharma और यशस्वी जायसवाल की बल्लेबाजी के बाद अब विराट कोहली, रविंद्र जडेजा और ashwin से भी उम्मीदें रहेंगी सभी को कि ये बल्लेबाज भी अपनी लय दिखाएं। और यहां पर केएल राहुल, श्रेयस अय्यर तो वैसे भी शानदार प्रदर्शन भारत के लिए करते चले आ रहे हैं। वहीं दोस्तों आपको हम बता दें कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच ये इंटर स्क्वाड और अभ्यास सत्र का खेला गया दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन का मुकाबला था, जिसमें भारतीय टीम ने शानदार प्रदर्शन कर दिखाया है। वहीं ravichandran ashwin तो आज हैट्रिक लेने के भी बेहद ही नजदीक थे, लेकिन हैट्रिक उनसे मिस हो गई। और अब आप सभी की क्या राय है भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन का पूरा मैच देख लेने के बाद, क्योंकि भारतीय बल्लेबाजों ने आज जिस तरह से वापसी की वो देखकर आपके भी होश उड़ने वाले हैं। दरअसल दोस्तों हुआ ये कि जब पारी की शुरुआत कर साउथ अफ्रीका का हर एक गेंदबाज बड़े हिट लगाने के लिए नहीं बना हुआ है, जैसे कि कगिसो रबाडा को rohit sharma ने तो बहत्तर रन की पारी मात्र बावन गेंदों में ही पूरी कर डाली। अब दोनों बल्लेबाज शतकीय साझेदारी कर देने के बाद भारतीय टीम को और भी ऊंचे पायदान पर ले जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन किसी को क्या ही पता था कि अगले पल यशस्वी जायसवाल का विकेट गिरने वाला है और यशस्वी जायसवाल को केशव महाराज ने अपने जाल में फंसाया और कगिसो रबाडा के हाथों कैच आउट करवा दिया, जिसके चलते भारतीय टीम को यह पहला बड़ा झटका लगा, जैसा कि आप सभी यहाँ पर स्कोर कार्ड में भी देख सकते हो। हालांकि दोस्तों जायसवाल की पारी पिचासी रन पर समाप्त हुई। अब जायसवाल के आउट हो जाने के बाद मैदान पर उतरे शुभमन गिल। जब शुभमन गिल और rohit sharma के बीच साझेदारी आगे बढ़ पाती, उससे पहले ही rohit sharma अपना शतक पूरा कर लेते हैं और यहाँ पर rohit sharma 108 रन पर जब खेल रहे होते हैं तभी कप्तान टेम्बा बवुमा फैसला करते हैं कि वो गेराल्ड कोएट्जी को गेंदबाजी थमाएंगे और यहाँ पर उन्होंने आते से ही rohit sharma को चलता किया और 108 रन की पारी rohit sharma की यही समाप्त हुई। तो वहीं rohit sharma के आउट हो जाने के बाद अब टीम इंडिया काफी दबाव में आ चुकी थी, लेकिन विराट कोहली और शुभमन गिल से सभी ने उम्मीद तो लगा रखी थी, लेकिन यहाँ पर शुभमन गिल एक बार फिर से अपनी उम्मीदों पर खरे नहीं उतरे और वो मात्र 12 रन बनाकर ही आउट हुए। तो वहीं शुभमन गिल के आउट हो जाने के बाद भारतीय पारी पूरी तरह से बिखरती हुई नजर आ रही थी। अब यहाँ पर संकट मोचन बनकर विराट कोहली का साथ निभाने के लिए पांचवें नंबर पर उतरे Rinku Singh. Star sports network के चैनल्स पर देख पाओगे और अगर आपको मुकाबले की ऑनलाइन स्ट्रीमिंग देखनी है तो वो हॉटस्टार ऐप पर दिखाई जा रही है, जहां आप सभी इस मैच का आनंद उठा पाओगे। तो वहीं अगर बात की जाए स्कोर के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर कप्तान rohit sharma टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला ही चुन रहे हैं, क्योंकि यहाँ उनको पता है कि अगर भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए साढ़े तीन सौ के पार रन को पहुंचा दिया तो साउथ अफ्रीका की टीम को हम खुलेआम चुनौती दे सकते हैं। वहीं अगर बात की जाए बल्लेबाजी के बारे में तो यहाँ rohit sharma के बल्ले से शतकीय पारी देखने के लिए हर कोई बेसब्री से इंतजार कर रहा है, क्योंकि दोस्तों टेस्ट क्रिकेट में काफी लंबा समय हो चुका है और rohit sharma ने शतक जड़ा नहीं है और rohit sharma को अब भारत के लिए शतक जड़कर कोई कारनामा तो कर दिखाना ही होगा। और आप rohit sharma को उनकी कप्तानी और बल्लेबाजी के लिए दस में से कितने नंबर दोगे और ravichandran ashwin bumrah के नंबर भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।